हेलो माई जीड़ स्ट्रेंट्स वेलकम टुवेदू अरद स्मार्ट लेंडिंग है मेरा नाम है अंकिष्रिवास्तव आज मैं आपके लिए करके आया हूँ क्लास 6 इस साइंस का चैप्टर 10 तो इससुरेंट्स आज का हमारा चैप्टर है motion and measurement of distances जिसमें कि आम लोग जानेंगे देगे motion मोशन मतलब क्या गती और measurement of distances यानि कि कोई distance अगर है तो उसका क्या measurement होते हैं वह सारा कुछ हमोगी सेलेक्टर में जानेंगे तो इस्टुरेंट्स मैं सबसे पले आप से बात कर लूँ वार्द टॉपिक्स टूबी डिसकर्स टोड़े तो पहला टॉपिक है हमारा आप में तेबल डेन में दिलेंग लेंथ अपकर लाइन देन मुविंग तींस अरूड अंडे लास्ट टोपिक ताइप आप मोशन तो एक एक करके हम लोगी इन सभी चीजों को जानेंगे सबसे पहले ट्रांस्सपोर्ट नहीं पहले ट्रांस्पोर्ट सबस्थ-पहले राइब प्रडप नहीं पहले कि और बहुत यृपषइं अरक्यर पया फिर एक ट्सक्रीज थो दो विवारा को बता दूं शरॉटहर है कि सबसे पहले स्टुरेंट कर अपने ऊपर समान को लोड़ कर के वह लोग स्टूरेंट्स हमारा एनिमल्स सो इंसान का सोस थोरा सा और एडवांस हुआ देन उसके बाद वह लोग एनिमल्स का यूज करने लगे आप लोग को पता होगा आज कल के आप लोग रोट पर देखते होगे जिसको आप लोग खचर या फिर गधा उसके उपर समान लोट करके किसी डिफिन डिस्टेंस को कवर करते हैं ठीक है आप और कह सकते हो फिर हाथी घोड़ा यह सब भी उससे ट्रांस्पोर्टेशन का एक मेडियम बना नेक्स में स्टूरेंट्स मैं आपसे बात करूँ सो बोट्स कि the case. अब मैं तो हम यहां तो बातो रही है आपकी यानि कि यहाँ पर बातो यह आपकी land स्टम की यानि कि जो जमीन पर चलने के लिए ट्रांसपोर्डेशन स्टम हैये कुछ कि इसको भी आप लोग जानी लो यह जो ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम आपका है यह तो आपका जमीन पर चलने के लिए अब देखिए यहां पर आपका नेक्स्ट बोट्स तो बोट्स का यूज क्यों क्या गया अब आप ही मुझे बताओ क्या समुंद्र में या फिर नदिय गया ऐसा नहीं कि अभी जो आप देख रहे हो डीजल से चलने वाला सिप वह समय डेवलप कर दिया गया था नहीं कुछ है कह सकते हो आप काफी मिनिमुम लेवल का जैसे की जिसमें बोट्स इसमें क्या होगा सिर्फ उसमें वूड होंगे और उसको चलाने के लिए आपको एक नौका चाहिए ठीक है तो यहां पर आपको मैं बता दू यहां पर उतना वे डिवांस लेवल का शेप का इन्वेंशन नहीं किया गया था नॉर्मल बोट्स चलते थे बाकी और कुछ नहीं कि जो अनिक्रत अब मैं आप से बात करो सूब वीज मैस हमारे ट्रांस्पोर ड्रांस्पोर्ट गर ट्रांस्पोर्टाम proces kg बना देखें यहां पर आपने सीख है कि ऐनिमल्स का यूज किया जाने लगगा ट्रांस्पपोर्टेंशन में तो ए angled के यह साथ तप क्या होने लगा की चार्ट बना दिये गया है आज निपा लोग जानते होंगे ग्लाव कार्स के बारे में कि भुछॉक कार्ट किOSE सुरेंस बिलोग, कापि क्या होता है है रीहतलो की बैल हाँ आगे पीछे होता है यानि की बैल लोग फिर आयरन के यूज़ करना वहां सुरूख किया कुछ मेटल्स करना सुरूख किया तो सबसे पहले लगणी कर बनाते थे लोग काट उस पर क्या होता था कि समान को लोड कर दिया जाता था पीछे और आगे चलने के लिए उसका मीडियम बनता था यानि कि वो उस काट को आगे बढ़ाने के लिए सपोर्ट करता था तो वील्स आप लोग देखिया हो कुछ इस सेप का होता है अच्छे के ना सुडेंट्स तो वील्स बनाया जाते थे मतलब की वील्स का यूज फिर किया जाने लगा उसके बाद मैं आप से अगर बात करूं सुरेलवेज मैं से दिकेस्ट तृम स्सक्राव वहूpatient में किया शने लगए कूंकि देक इसमें काफी जदा meborg आप काफी जदा मशिंडि यूज को यूज किया गया है तो रेले वेय प्रों कैस सकते हो नाय lessonУरी इलाने का कारण यहीं कि इसमें काफिछ ज्यादा में काफिज़ादा एडवांस ड्यूइज आफ़ एडवांस में इसमें यूस किया जैनल लेघ इसी लिए रेलेविस यतना बाद में आया तो उससे पहले विल्स हो गए बोर्ट होग एनिमल्स होगे मैन हो गया यह सारे का मेडियम हुआ यह काफी ज़्यादा एफिशेंट साबित हुआ कारण क्या क्योंकि इसमें एक तो आपके मतलब हजारों किलो समान इसमें आप लगा सकते हो बिना किसी इशू के और दूसरे में यह क्या था यह थोड़ा स्पीड भी चलता था तो ट्रांस्पोर्टेशन थोड़ा फास्ट हो गया और काफी ज्यादा बल्क में चीज़ें उसके उपर आने लगी ठीक है सो रेलिवेस का यह एक मेन एड्वांटेज बना उसके बाद अगर आप आज की बात क एड्वांस लेवल का ट्रांस्पोर्टेशन हो गया कारण किया इससे और भी ज्यादा फास्ट अगर आपको दिल्ली जाना आइसके लेट में तो आप क्या यूज करते हो आप यूज करते हो आप ट्रेन से जा सकते हो भी तो बस भी चलती है आप फ्लाइट से जा सकते हो तो इक तरह से अगर आप यहां से बात करो इस लेवल से बात करो और अगर आप इस लेवल तक करते हो हूआ है तो आपको एक चीज जरूर यहां पलेखने को मिलेगा कि यहांपर जो ट्रांस्पोर टेशन में समय आता था वो सबसे ज़यादा टैम काई होता था है इस वाले मीडियम की मैं अगर बात करू, मैं अगर आप Being material की बात करू लिकिन अगर आप aeroplane पे आप ow तो सबसे कम फाल टाइम रटा सबसे कम टाइम करमाधू रटा लटा है तर वह हमारा aeroplane ok sergeants अब मैं इसके बाद next topic को discuss करूंगा आपसे कि मेजर्मेंट्स देखें मेजर्मेंट क्या होता है स्टुडेंट्स हम लोग इने पिछले टॉपिक में समझा ट्रांस्पोर्टेशन और ट्रांस्पोर्टेशन का मीडियम कौन को सरालिक अब आप इसमें मेजर्मेंट को समझें मेजर्मेंट मीजर्मेंट मीजर्मेंट मीज कि यह युनिट किया है सुस्urm ईट मालव करना करल लाता है किसी भी मंलों यह आपका कुभ एक को यह पर यहां पर अपसकर एक टेबल इसका आपको डामिंस्ट पता है नहीं पता है सो उस डामिंशन को कि मालो मैं आपसे पूंस दो कि बच्च बताओ कि इस एसका इस एसका कई डिससेंस क्या होगा यानि कि यह जो एजह ये कितना डिस्टेंस कवर कर और इसकी लेंदी कितनी है तो आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे तो आप इसको यूणिटके टर्म एप इस अब क्या है वो तो हम लोग समझेंगे यह करना हो नहीं मालो कि मैं बोलूंगा कि यह आपका हो गया ऐसे माई के एगजांपल लड़ा हो यह हो गया मालो आपका कि 40 cm कि 40 cm ठीक है तो 40 cm में यह cm क्या है कि एस्टुरेंट 40 cm में यह cm क्या है तो आप कहोगे सर 40 cm में हमारा cm जो है वही तो है यूनिट तो मैंने आपको डेफिनेशन में क्या बोला किसी भी unknown quantity किसी भी unknown quantity को जानने के लिए किसी एक एक फिक्स quantity का यूज करते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यूनिट तो स्टुरेंट आपको मेरे साफ से किलियर हो गया हो ठीक है ना देखो अब मैं लेंद की बात करूं तो काफी एक तो यह आपका एज हो गया ठीक इसी तरीके से यह चारो फिर आप नीचे की बात करोगे तो यह आपके स्टैंड्स हो गया तो फिर इनकी भी कुछ लेंद हुईगी इसके भी कुछ डाइमेंसम्स होंगे तो आपने इस टॉपिक में यूनिट को समझा है यूनिट क्या है तो एक बार मैं आपको समने और रिपेट कर देता हूं किस की भी अन्नोन क्वेंटिटी को जानने के लिए कोई एक फिस क्वेंटिटी का यूज करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं यूनिट तो एस्टुरेंट्स आज के लिए इतना ही रहने देते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे आगे को टॉपिस को डिस्क्स करूंगा थैंक् कर्देंगा करते हैंदिए को दो खना हैंपसे हैंपसे हम